अगर वाशियों को सारजवनिक दुरुगा पूजा शमिति के तरब से सेवा संस्तान के तरब से धेड़ सारी बदाई नवरात्र के आउशर पर आप शबी को मा की कृपा बनी रहे बंगाली समाज के तरब से एक पुरानी परंपरा विगत कई सालों से चली आ रही है और ये परंपरा जो है आज भी जिवित है पहले के लोगों ने जो परंपरा बनाई और आज के नौजवान उसको आगे ले चल ला है बंगाली समाज के तरब से सबसे पहले बात करें तो पूरे सहर में यदि सबसे पहले अगर मा का पट खुलता है तो बंगाली समाज के तरब से जो ये तुरुगा पूजा आयोजन शिमीती है इनका खुलता है कल दिन था शुकरवार और शुकरवार के दिन मा का पट खुला और शुकरवार, सनीवार, रभीवार, शुमवार यानि बिजय दस्मी के दिन तक, मंगलवार तक क्या क्या काईकरम है उसके बारे में हम विस्तार से आप से समझेंगे कि आज यानि सनिवार को रभीवार को स्वमवार को मंगलवार को विजय दश्मी का दिन सिंदुर्दान तो आज क्या-क्या होगा चुकि आज सनिवार है कल तो बिद गया आज क्या-क्या काईकरम है अब आज तो शाम का मा की पुजा है उसके बाद मा की आरती भोग प्रशाद केटने में शुरू होगी वह साम को संध्या समय साइंक साथ बुजे करी आरती आरती उस पंडी जी के आरती के बाद हम वॉल्टिक कुछ आरती करेंगे मा के सामने साथ से नौ पंडाल दर्सन कब साथ से लेकर सदालों का आना जाना लगा राएंगा चली पहों को सामिल होते हैं जो आरती करते हैं जो पूजा करते हो कहां से इसमें औरती करने वाले तो हमी लोग होते हैं जन्रल ये और से पंडी जी होते हैं। कन्डी कलकता के द्वारा मा की आरती और पूजन होता है। मैं क्लकता से ठाक बजाने वाले आते हैं हम कद देखा हैं। भोग विद्युवत चढ़ाई जाती है मां की आर्ठी के पस्ट्यात हम लोग आर्धी करते हैं तो मां का भोग तयार होता है करकत्ता के कारिगर द्वारा होता है गजब बलिया में यानि भिर्गु छेत्र में सजा दुर्गा पंडाल मा का दर्बार बंगाल से लोग आते हैं भोग की तैयारी करते हैं अउनी के हातों बनाए हुए भोग को ग्रहन भी मा करते हैं अज होगे आज का दिन तो बड़ा मजा अता होगा नगाड़ा डोल बसता होगा जुमते होंगे पूरा तो गोतम संगयाल स्वावरी सन्याल कुछ होटा है तो आज होगे आप आपका सत्तमी तारीक होगे 21 बाइस को क्या होगा इसको महाश्टमी हाँ सपरपतर माका मन्जेस आगे बाद होस्के आपना पूजा करेंगे महाश्टमी की पूजा होगी पूजा बहुत वी दिवत होती है उसमें कई चीज लगते हैं जैसे 108 बेलपत्र के माले और नाना प्रकार का वेंजर मनता है माता जी को भोग दिया जाता है कि चुड़ी हुआ पांस तरह का भुजिया हुआ और कई तरह की सबजियां कीर चटनी वगरा दी जाती है और उसके बाद अपना पूजा के पस्चाद फिर एक पूजा होता है ज पूजा के टाइम होता है जिस अनुसार वह पूजा होती है उस समय पे सब कुछ होता रहता है बहुत अच्छा बताए गौतम जी ने कि 108 दिये जलते हैं तो रोशनियों से पूरा पंडाल जगमगा उड़ता है कि बेल पत्र जो अपने शिव जी को चड़ता है बाबा बाल दिव्य दर्शन मिलता है यह बंगाली समाज के तरफ से जो आयोजन होता है बहुत ही जानदार और शांदार होता है जिसकी प्रसंस्ता कुछ जम के होती है और जब यह पूरा कैंपस भरा होता है आरती भी होती है तो सदारन नहीं छुमते हुए पूरे नगाले के साथ हर तरह की आरती होती है और और थी कंपडिशन भी होता है लोग इसमें शामिल भी होते हैं यह रही जो आप बता रहे हैं बाइस तारी को कचवडी हलुआ ये भक्तों को बाटा जाएगा जो दर्सन करने आएगे वा गया बात है मां का दर्सन भी करिए और साथ में प्रसाद में कचवडी हलुआ बंगाली समझ के तरफ से बदाई हो उसके बाद हो जाती है नौमी में कुमारी पूजा नौमी पूजा और आपका हावन उसके बाद इधर इधर यह सब होता रहता है उधर दिन में एक बज़े से भोग किलाना सुरू हो जाता है यानि मांका जो भोग है वो वितरण किया जाता है लोग आते हैं बरिश्रद्दा के साथ ग्रहन करते हैं उसके बाद साम ह आरती होती है। फिर भूग चड़ता है सामका अर उसके बाद अपना refilated होती है। तैसे बहुत बहुत धन्यवाद यही कि 2-2 को आप ने बताया कि बहुत तरीके शिकायकरम होता एक भूआ कायकरम होता है। तेईस तारीकों और बकादे उस दिन जो जलूस निकलता है उसमें सहर के लोग सामिल होते हैं तो क्या-k्या होता है पिर तेईस तारीकों जो हमने बता है वो ही होते हैं करते हैं लिए करता ती हैं उसके बाद फिर मा की बिदाइग किए जाती एं तो चौबीस ठारी को मां की बिदाई होगी और उसके पहले बहुत सारे कायकरम आयू जीत होंगे उसकाइकnd मे जरूरी है कि आपक रहना क्योंकि सिंदूर का एक बढ़ा आचा कायकरम होता है उस में हमें लगता है कि बहुत शारी महिलाइं स्मील होती हैं मां के परती जो आस्ता रखते हैं एक बार जरूर यहां आती हैं तो कायकरम का जो हमने आपको बताया बीस एकईज बाइस टेश चोविस यह कायकरम लगातार चलेगा और आज एकईज तारिक है साम को जरूर आएं क्योंकि आज का कायकरम बड़ा ही सुंदर है फिर हम संजय स्वाल नमस्कार सभी को जय माता दे